नमस्कार दोस्तों, know about investment चैनल में आपका फिर से एक बार स्वागत है। फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, तो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, दमदार वीडियो होने वाला है और ये वीडियो आपको समझा देगा कि आपको क्या कुछ करना चाहिए स्टॉक मार्केट में। और तमाम 5 स्टॉक के ऊपर मैं यहाँ पर 1 ईयर का टारगेट भी आपके साथ डिस्कस करूँगा और जो इन्फॉर्मेशन आपको जाननी चाहिए स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करने से पहले और जो चीज़, जो चीज़ समझना ही होगा आपको, वो भी मैं यहाँ पर इस वीडियो के अंदर डिस्कस करूंगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट, छोटा सा रिक्वेस्ट, एक बहुत ही छोटा सा रिक्वेस्ट, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर दीजिए ताकि जब भी इस चैनल के ऊपर नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए देख लेते हैं क्या कुछ है सारा कुछ। सबसे पहले जो स्टॉक है वो है ITC। देखिए ITC, मैंने यहाँ पर आपने जो थंबनेल देखा है उसमें आप देख पाएंगे 1 ईयर का टारगेट, 1 ईयर का टारगेट, 1 ईयर का टारगेट अगर आप मेरे से पूछे तो मैं आपको वो बता रहा हूं थोड़ी देर में, लेकिन उससे पहले कुछ चीज़ें मैं यहाँ पर आपको बताना चाहूँगा। जो लोग यहाँ पर 1 ईयर का टारगेट ITC में देखकर आए हैं इस वीडियो को देखने के लिए, सर मैं आपसे इतना कहना चाहूँगा, ITC में अगर आप 1 ईयर के लिए इन्वेस्टेड, इन्वे-, इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो ये आपका एक गलत डिसीजन होगा। सबसे पहले आप ये समझ लीजिए, ITC और एल एंड टी ये दो स्टॉक लंबे अवधि के लिए ही है। 5 साल, 10 साल, 20 साल, 25 साल ऐसे के लिए ये स्टॉक है। ये स्टॉक एक साल के लिए नहीं है। एक साल अगर आप सोचेंगे कि मैं एक साल के लिए ये पैसे मैं ITC में निवेश करूंगा, मैं यहाँ पर मुझको अच्छा रिटर्न मिल जाएगा, सर अगर आपको ITC में निवेश करना है एक साल के लिए तो आप वो पैसा एफडी में रख, एफडी में रख दीजिए, ठीक है, उससे आपका रिटर्न बन जाएगा। हो सकता है ITC यहाँ पर एक साल में बहुत कुछ हो सकता है, नहीं हो सकता ऐसा नहीं, लेकिन इसका जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड रहा है, स्टॉक का जो पिछला ट्रैक रिकॉर्ड रहा है वो देखकर, और ITC जिस तरह का स्टॉक है, मतलब मान के चले तो ये स्टॉक मार्केट का एक, एक एलिफेंट है, हाथी है, ठीक है। इसको हिला पाना, इसको हिला पाना, इसको चला पाना, इसको चला पाना मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ये चलता नहीं है, ये चलता नहीं है, लेकिन जब भागेगा, जब भागेगा तब आप समझ नहीं पाएंगे कि कहाँ से क्या हो गया, कहाँ से क्या हो गया, आप समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो ITC के स्टॉक में ये बोनस बहुत अच्छी देती है, आपको ये भी इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए, ये स्टॉक बोनस बहुत अच्छी देती है। अगर कोई यहाँ पर 5 साल से यहाँ पर इन्वेस्टेड है तो लॉस में नहीं है, उसको बोनस मिल चुका है, डिविडेंड, बेहतरीन डिविडेंड देती है। अगर देखें तो लास्ट डिविडेंड जो इसने डिक्लेयर किया था अभी तक आया नहीं बैंक अकाउंट में, तो वो अगर आप देखें तो 5.18% का बोन, अ, डिविडेंड, डिविडेंड यील्ड स्टॉक का आपको मिल रहा है। तो अगर आप चाहते हैं एक साल के लिए निवेश करना तो आप ITC को यहाँ पर मतलब एक साल के नज़रिए से मत देखिए। यहाँ पर अगर आप एक साल का टारगेट मेरे से पूछे तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा जो मैं समझता हूँ, अगर सारा कुछ ठीक ठाक रहता है तो ITC का एक साल में जो टारगेट मैं समझता हूँ तो वो 230 से लेकर 240 रुपया, ये मैं समझता हूँ। अगर ये ठीक ठाक रहता है और अगर नीचे जाता है तो आप मानकर चलिए एक सौ तीस चौंतीस का जो इसका लो है, वन ईयर का लो है, तो ये इसको भी टच कर सकता है, लेकिन ज़रूरी नहीं ये करेगा ही। अगर सब कुछ ठीक रहता है तो 230-40 तक एक साल में जा सकता है, लेकिन एक साल के नज़रिए के लिए स्टॉक को आपको नहीं देखना चाहिए। कम से कम पाँच साल स्टॉक को आपको देना होगा, तभी जाकर आपको तगड़ा रिटर्न, बोनस, डिविडेंड सारा कुछ यहाँ पर मिलने की संभावना जो है वो बनती है। तो ITC उसी प्रकार का स्टॉक है। और जो लोग यहाँ पर ITC में निवेशक है वो मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता, लेकिन मैं गेस करना, गेस कर रहा हूँ, ITC में जो लोग यहाँ पर निवेशक हैं वो कम से कम ITC को यहाँ पर ज़िंदगी भर के लिए रखना पसंद करेंगे। अगर आप मेरे बात से यहाँ पर एग्री करते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए कि ITC को आप कितने दिनों के लिए होल्ड करना पसंद करेंगे, ठीक है। उसके बाद दूसरा stock HDFC bank. HDFC bank, आप बोर हो जाएंगे कि भाई ये स्टॉक के ऊपर तू बार-बार इतना कुछ हम लोगों को क्यों बोलता है। देखिए फ्रेंड्स, आप लोग गलत जो कर रहे हैं, आप लोग जो गलत कर रहे हैं, मतलब अनाप शनाप स्टॉक के ऊपर जो निवेश कर रहे हैं और जो गोल्ड है, जो डायमंड है, उसको भूल रहे हैं, ये गलती आप ना करें। इसीलिए मैं आपको बार-बार कहता हूं कि HDFC Bank को आपको भूलना नहीं चाहिए, HDFC Bank को आपको भूलना नहीं चाहिए। HDFC Bank का अगर आप करंट प्राइस देखें तो जब ये वीडियो बन रहा है उस डेट के हिसाब से जो closing price, last closing price रहा है वो रहा है एनएसई के ऊपर ग्यारह सौ सत्रह रुपया साठ पैसा। अट्ठाईस अगस्त 2020 का ये प्राइस है। और अगर आप यहाँ से टार्गेट पूछे, उससे पहले आपको मैं क्यों HDFC Bank को ही यहाँ पर आपको मैं बताना चाहूँगा, इसके ऊपर भी आपको मैं बोलना चाहूँगा। एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल आपने एक सुपर बाइक खरीदी है। आप सोचेंगे कि सुपर बाइक के एग्जाम्पल यहाँ पर मैं क्यों दे रहा हूँ। देखिए, जो लोग यहाँ पर स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट करते हैं उनका तो सपना ही होता है कि कुछ बड़ा करने का, इसलिए वो स्टॉक मार्केट में आते हैं कुछ ज़्यादा रिस्क लेकर कुछ ज़्यादा बड़ा करने के लिए। तो जब बाइक लेंगे, एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर सुपर बाइक का नाम यहाँ पर जिक्र कर रहा हूँ, तो आपने एक सुपर बाइक खरीदी है, एक डेढ़ महीने के बाद उस सुपर बाइक में थोड़ी सी, आपको वो बाइक बहुत ज़्यादा प्यारी है और उस बाइक में थोड़ी सी एक प्रॉब्लम दिखाई दी और आपने यहाँ पर गूगल किया, आपको आपके इलाके में, आपके आसपास चारों तरफ आपने देखा जो मतलब पाँच सात आपको यहाँ पर मैकेनिक मिलेंगे जो सुपर बाइक रिपेयर करते हैं, ठीक करते हैं, उनको प्रॉब्लम को ठीक करते हैं। तो आप किसके पास जाएंगे, ये मेरा सवाल है आपसे, किसके पास जाएंगे? जो अगर आप मेरे से पूछे तो मैं तो सबसे बेस्ट जो मैकेनिक है उसके पास ही जाऊंगा। उसी तरह का बैंकिंग सेक्टर में अगर कोई एक स्टॉक, अगर कोई एक स्टॉक आपको बाय करना है, एक यहाँ पर ऑप्शन अगर ज़्यादा रहे तो वो बात अलग है। अगर आपके पास ऑप्शन एक ही है कि आपको बैंकिंग में से एक स्टॉक ही यहाँ पर बाय करना है, तो मैं आपको कहूँगा कि HDFC Bank को ही यहाँ पर आप चूज़ कीजिए। एक साल का जो टार्गेट मैं यहाँ पर मानकर चलता हूँ, सब कुछ अगर ठीक ठाक रहता है तो 1500 से लेकर 1600 का टार्गेट भी एक साल के अंदर अंदर हमको यहाँ पर दिख सकती है। लेकिन अगर इकोनॉमी यहाँ पर ठीक नहीं होती, सब कुछ ठीक नहीं होता, कोविड का जो इंपैक्ट है वो कम नहीं होता, अगर मूड और माहौल सेंटीमेंट नीचे की ओर जाते हैं, तब ये जिसका जो लो है सात सौ अड़तीस रुपया, ये इससे भी नीचे जा सकता है, इसमें हैरानी नहीं होगी, ठीक है।
तो ये मार्केट के आगे आगे चलते हैं, ये जो स्टॉक होते हैं, ठीक है, ये मार्केट को लीड करते हैं जब ये चलते हैं तो ये स्टॉक में आपको, और अगर नीचे आता है तो आपको वहाँ पर खरीदारी ही करना होगा, ठीक है। अगर HDFC Bank का स्टॉक अगर यहाँ पर सब कुछ बर्बाद हो जाता है तो मानकर चलिए कोई बैंकिंग सेक्टर का स्टॉक मुझे नहीं लगता कि अच्छे यहाँ पर हालत में रहेगा, तो HDFC Bank में आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन बार बार वही एक, एक बात, यहाँ पर निवेश अपने हिसाब से अपने एनालाइज करने के बाद आपको करना है। CDSL, CDSL जो मुझको अगले दिनों का, अगले 5-10 साल का जो मुझको स्टार परफॉर्मर मुझको नज़र आता है, मुझको, मुझको नज़र आता है, तो वो CDSL है। एक बेहतरीन कंपनी, एक बेहतरीन कंपनी, बेहतरीन कामकाज करती है, डिमांड भी है, बहुत ज़्यादा डिमांड है ये जो फील्ड में अपना कामकाज करती है। डिपॉजिटरी, डिपॉजिटरी मतलब जो आपका स्टॉक यहाँ पर, अ, जहाँ पर रहता है इलेक्ट्रॉनिक, अ, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में, उसको कहते हैं अभी की बात में तो डीमैट अकाउंट मतलब जो आपको स्टॉक रहता है उसको मैनेज करती है, डिपॉजिटरी का काम करती है। आपका जो म्यूचुअल फंड के यूनिट होता है वो भी ये मैनेज करती है, डिपॉजिटरी का काम करती है। जितने भी डीमैट अकाउंट यहाँ पर ओपन होते हैं वो CDSL और एनएसडीएल से ही ओपन होते हैं। तो CDSL बहुत बेहतरीन कामकाज कर रही है। अगर मैं डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, मैं यहाँ पर मतलब मेरा निजी निवेश भी CDSL के अंदर है और ये मैं आपको डिस्क्लेमर के तौर पर इसलिए देना चाहूँगा कि मैं पसंद करता हूँ स्टॉक को। ये ज़रूरी नहीं कि आपको भी ये स्टॉक खरीदनी हो, अगर आप चाहें तो अपना निवेश करने से पहले ज़रूर से ज़रूर से CDSL के ऊपर गौर से सारा कुछ समझिए, अपने रिस्क पे अपने हिसाब से CDSL में निवेश कीजिए। मुझको जो नज़र आता है, अगर सारा कुछ ठीक ठाक रहता है, जिस तेज़ी से ये स्टॉक बढ़ रहा है, ऐसा नहीं कि ये स्टॉक इसी तेज़ी से बढ़ता रहेगा, ये स्टॉक हो सकता है थोड़ा बहुत यहाँ पर, अ, मतलब करेक्शन इसमें आ सकता है, ऐसा नहीं नहीं आएगा, आ सकता है। तो अगर यहाँ पर मौका मिलता है तो यहाँ पर आप खरीदारी कीजिए। मैं यहाँ पर जो एक साल का लक्ष्य मुझको, मैं यहाँ पर आपको ये नहीं कह रहा हूँ कि इस लक्ष्य के लिए आपको ये स्टॉक को खरीदना होगा, मैं जो सोचता हूँ कि ये कितना आना चाहिए, अगर आप मेरे से पूछे तो एक साल के अंदर अंदर ये स्टॉक का प्राइस कम से कम 700 से लेकर 800 तक भी जा सकता है अगर सब कुछ ठीक रहता है। लेकिन अगर माहौल यहाँ पर नेगेटिव होता है, अगर सारा कुछ सेंटिमेंट नेगेटिव होता है, मार्केट नीचे जाता है, तब आपको ये भी ध्यान में रखना होगा कि ये स्टॉक एक सौ अस्सी रुपये का भी लो बना रहा था, तो ये भी आपके जहन में होना चाहिए। तो CDSL बेहतरीन कंपनी है, निवेश करने से पहले ज़रूर से एक बार रिसर्च कीजिए। उसके बाद SpiceJet खतरनाक स्टॉक है, खतरनाक स्टॉक मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये स्टॉक जैसा बढ़ सकता है उसी तरह ये स्टॉक गिर भी सकता है। अगर आप इसका 52 वीक लो देखें तो 30 रुपया, हाई देखें तो 135 रुपया, डिफरेंस समझ में आ रहा है। चार्ट देखें तो चार्ट आपको यही बोल रहा है कि फ्लाइट बहुत बार ऊपर नीचे होता है, फ्लाइट टेक ऑफ होता है, टेक, और <laughs> यहाँ पर आप देख पाएंगे चार्ट के ऊपर भी वही दिखा रहा है कि हम ये वीएसएन के स्टॉक है। तो उड़ता है कभी कभी यहाँ पर एयरपोर्ट पे होता है। तो अगर आप यहाँ पर मेरे से पूछे तो मैं आपको ये कहना चाहूँगा, निवेश करने से पहले उसी पैसे को निवेश कीजिए जिस पैसे को, पैसे के ऊपर आप रिस्क ले पाएंगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिस्की स्टॉक है। अगर रिटर्न दे पाया, अगर सारा कुछ ठीक हुआ, इनके एविएशन सेक्टर के लिए कुछ भी अच्छा आया और ये जो इनके फ्लाइट्स है वो सारा कुछ उड़ने लगे और ये कंपनियाँ जो है ये अगर इनका जो रिजल्ट है, इनका जो क्वार्टर रिजल्ट है उनमें अगर कुछ भी अच्छा दिखना मतलब दिखाई पड़े तो ये स्टॉक कम से कम सौ रुपये तक भी जा सकता है। लेकिन ये लालच नहीं करना है कि स्टॉक सौ रुपये चला जाएगा, अभी पचास है, एक साल में डबल हो जाएगा, ये आपके जहन में नहीं होना चाहिए। ये रहेगा तो मतलब फंस जाएंगे, बर्बाद हो सकते हैं। तो थोड़ा बहुत रिस्क ले पाएंगे तो यहाँ पर खरीदारी कीजिए, लेकिन अपने वित्तीय सलाहकार की राय ज़रूर लीजिए SpiceJet में इन्वेस्ट करने से पहले। SpiceJet आपको मैंने जैसा कि कहा खतरनाक स्टॉक है, ये आपको अमीर तो क्या मतलब बहुत ज़्यादा अमीर भी बना सकता है और यहाँ पर आपको फ़कीर भी बना दे सकता है SpiceJet का स्टॉक। ये इन इन सेक्टर के लिए अभी मतलब बहुत से लोग यहाँ पर कहेंगे कि आपको इन सेक्टर से अभी दूर रहना चाहिए, तो मैं आपको इतना कहना चाहूँगा अगर आप रिस्क ले पाएंगे तो ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकता है, मालामाल कर सकते हैं। ये भी आपको वर्ड सहन में रखना है कि मालामाल कर सकते हैं SpiceJet का स्टॉक, लेकिन रिस्क ही उतनी ही है। यहाँ पर रिस्क और रिवार्ड का जो फॉर्मूला है वो फेवरेबल नहीं बैठता है, रिस्क ज़्यादा है, रिवार्ड यहाँ पर हो सकता है आपको कम मिल जाए, हो सकता है कम मिल जाए, ठीक है। हो सकता है आप, हो सकता है आपने एक रुपये का रिस्क लिया और आप एक रुपये के रिस्क लिए, हो सकता है आपको एक रुपया भी ना मिले, लेकिन अगर मिल गया तो एक रुपये का रिस्क लेकर आपको यहाँ पर पचास रुपया भी मिल सकता है। ऐसा मतलब, मतलब एग्जाम्पल के लिए मैं आपको कह रहा हूँ, तो डबल भी हो सकता है, ठीक है। तो मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको यहाँ पर खरीदारी करनी ही है, देखिए, समझिए, सोचिए, उसके बाद बहुत सोच समझ कर SpiceJet में निवेश कीजिए। मैंने SpiceJet के ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना के रखा है, एक नहीं दो तीन चार वीडियो बना के रखा है, आप जाकर उन सारे वीडियोज़ को देखिए। मैंने बहुत नीचे से इसको मैंने बोला था कि खरीदारी कर सकते हैं। तो उसके बाद जो लास्ट में जो स्टॉक है वो है ICICI Lombard. ICICI Lombard general insurance मेरी एक पसंदीदा एक स्टॉक है। और एक डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, स्टॉक में मेरा निजी निवेश भी है, तो अगर आप ICICI Lombard में खरीदारी करना चाहते हैं तो पहले इसका फंडामेंटल एनालिसिस देखिए, मैं डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दे दूंगा, और उसके बाद डिसीजन लीजिए। एक साल का अगर आप इस पर लक्ष्य देखें तो मैं इसको एक साल के लिए देखता ही नहीं, मैं इसको लाइफ टाइम के लिए देखता हूं मैं। और अगर आप मेरे से पूछना चाहें कि एक साल का लक्ष्य कितना होगा तो ICICI Lombard में मैं कोई टिप्पणी यहाँ पर नहीं करना चाहूँगा, क्योंकि ये स्टॉक मैंने एक साल के लिए नहीं लिया है। आपको भी मैं यही कहना चाहूँगा, अगर आप ऐसे स्टॉक में इंश्योरेंस सेक्टर में अगर आप निवेश करना चाहते हैं तो वहाँ पर आपका लक्ष्य ज़्यादा दिनों के लंबे अवधि के लिए होना चाहिए, ठीक है। और जो चीज़ मैं यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश कर रहा था, एक सबसे पहले फंडामेंटल एनालाइज कैसे करते हैं।
ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। मैंने इसके ऊपर वीडियो बना के रखा है, डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक दूंगा, आपको तुरंत जाकर अभी के अभी उस वीडियो को देखना है और समझना है कि फंडामेंटल एनालाइज कैसे करते हैं। अगर आप उस वीडियो को देखेंगे, समझेंगे, तो आपको मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ, मतलब गारंटी के साथ कह सकता हूँ, आप गलत स्टॉक कभी खरीद नहीं खरीदेंगे। गलत स्टॉक, जो स्टॉक आपको यहाँ पर बर्बाद कर सकते हैं, आप ऐसे स्टॉक कभी नहीं खरीदेंगे। तो जाइए उस वीडियो को अभी के अभी जाकर देखिए और ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर से कमेंट करके बताइए। अगर अच्छा लगा, कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी सवाल है ज़रूर से कमेंट कीजिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर दूंगा। लेकिन ऐसे सवाल मत पूछिए कि ये स्टॉक का प्राइस पाँच दिन में क्या हो जाएगा। मैं भगवान थोड़ी हूँ कि पाँच दिन में क्या स्टॉक का प्राइस होगा मुझको पता है, मुझे नहीं पता। ऐसे सवाल मत पूछिए, ठीक है। प्राइस के ऊपर सवाल मत पूछिए, प्राइस के ऊपर सवाल मत पूछिए, प्राइस क्या होगा ये किसी को नहीं पता, किसी को नहीं पता प्राइस क्या होगा। क्वालिटी के ऊपर कोई सवाल है, फंडामेंटल के ऊपर कोई सवाल है, बैलेंस शीट के ऊपर कोई सवाल है, ऐसे सवाल जो मतलब जिन जिनका जो आंसर है, जिनका आंसर सच में है, वही सवाल पूछिए। क्या होगा ये मत पूछिए, ये किसी को नहीं पता, भगवान को भी नहीं पता मार्केट में क्या होगा। वो तो बोलते हैं कि तुम लोग चलाओ मार्केट को, मैं तो ऊपर से देख रहा हूँ, ठीक है। तो भगवान ने दिमाग दिया है, उसको इस्तेमाल कीजिए। मार्केट में पैसे कमाने के लिए आए हैं तो लालच थोड़ा सा कम रखिए यहाँ पर और अच्छे स्टॉक ही चूज़ कीजिए। वीडियो अगर अच्छा लगा तो लाइक करना, बेकार लगे तो डिसलाइक कीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन आइकन को प्रेस कर दीजिए। Thank you friends, जय हिंद।